केज निवाल जी ने एक बात कही थी कि वे मेरे को CBI और ED दो दिन के लिए दे दो भारतिय जनता पार्टी के आदे से यादा नेता अंदर होंगे क्यों नहीं उनको काम करने दिये जा रहे आज जो दिली के स्कूल पबली की स्कूलों को टकर दे रहे है वो केज निवाल की बदोलत दे रहे है आप जाके देखिए दिली गोर्मेड के स्कूलों के अंदर कितना अच्छा भी कास है क्या हिंदूस्तान के इतियास के अंदर यह दिल्ली में जो वर्चफ ज्यादा निकल के आएगा वो आमाद्मी पार्टी का आएगा क्योंकि लोगों की जो मूल भूस स्वीदा है बिजली पानी बसकी और अपना सीवर की सारी जो है आमाद्मी पार्टी ने अपने काम को बखू भी निवाया यह तो एक हिंदुस्तान की विड़म बना है भाई मोधि जी की चल रही है स्टर थीक है मोधि जी ने एक कानून बना के एक दिल्ली के दिली की क्या हिंदुस्तान के हितियास के इंदर ये पहली बाहर हुआ के एक मुख्य मंतिर को तुमने तिहाल के अंदर भेज धीया यह कहां का निया है इ सर beginner इडी ने उसको साबित किया से अधर को नहीं उनसा काम करने डिए जा रहे क्यों नहीं काम करने दिये जा रहे पर वो यह बोले कौन जो बोले उसके घरीड़ी पहुच जाएगी उसकी फाइले खुल जाएंगी उसके घर चापे मारी हो जाएगी यह तो मोधिराज चल्ला 400,000,000,000,000 किस बेस के अप्र कह रहे हैं के वही मेरा बच्चा अच्छे से अच्छे स्कूल के अंदर पड़े अमीर आदमी ने अपने बच्चों को पब्लिक स्कूल में पड़ाया अच्छे अच्छे इंस्सिटूट में कोचिंग दिलाई उन्होंने अपने बच्चों को अच्छी तियारी कराई लेकिन दिल्ली के अंदर केजरीवाल ने पहले भी स्कूल वही थे और आज की डेट में भी स्कूल वही है पहले भी टीचर वही थे और आज की डेट में भी टीचर वही है लेकिन जो दिल्ली के स्कूलों का विकास हुआ वो केजरीवाल की सरकार के अंदर हुआ आज जो दिल्ली के स्कूल पबलिक की स्कूलों को टककर दे रहे हैं वो केज निवाल की बदोलत दे रहे हैं आप जाके देखें दिल्ली कोवर्मेंट के स्कूलों के अंदर कितना अच्छा भी कास है स्कूल के अंदर टोइलेटे देख लीजिए बच्चों के लिए कितने बढ़िया है हर चीज बहुत अच्छी है और आप दिल्ली कोवर्मेंट के होस्पिटल देख लीजिए चाहे पंत देख लीजिए और चाहे आरेमेल देख लीजिए कोई से भी दिल्ली कोवर्मेंट के होस्पिटल देख लीजिए सब के अंदर अच् झाल कि अ कर दो के एिड़ को और ठाल के वाल